Good morning student. Today I am going to teach you Science Chapter 4 Adaptations in Animals. Living things have the ability to adjust or adapt to their surroundings. This is called adaptations. Living things में अपने परिवेश को adjust और adapt करने की ability होती है जिसे हम adaptation कहते हैं. A habitat is the natural surroundings when an animal lives. A mountain goat or a yak can live easily in the mountains while donkey or cow prefer the flat plains. Human beings find it easy to live on land while fish can live only in water. अगर एक निवास अस्थान निवास अस्थान जहां रहते हैं उसको हम लोग निवास अस्थान कहते हैं. एक प्राकिर्थिक आस पास है जहां एक एनिमल रहता है. एक पहाडी बक्रा या याक पहारों में आसानी से रह सकती है जबकि आस या काउ समतल मैदान को अधिक पसंद करते हैं मतलब आस को गधा को या फिर गाय को अगर हम लोग पहार में जाकर रखेंगे तो वो नहीं रह सकते हैं पर पहारी अलाकों में कुछ ऐसे जानवर जैसे बकड़ा हो गया या फिर याक हो गया इसको चाहेंगे तो हम लोग उसको पहारी अलाका में रख सकते हैं human beings को यह आसान लगता है भूमी पर रहने के लिए जबकि मचली केवल water में ही रह सकती है मचली को अगर हम लोग पहार में रखे हैं या फिर खुले मैदान में रखتे हैं तो वो नहीं रह सकता है पर अगर मचली को अगर हम लोग फिश को अगर water में हम लोग अगर रखते हैं तो ऑसानी से रह सकते हैं उनको वो जयादा पसंद आता है Like plants, animals to develop special features to adapt themselves to their habitats अपने आवास के अनुकूल बनाने में भी जानुवरों को विशेशताएं विक्सित होती है। आईए अब हम अनिमल्स में विभिन परकार के अड़ेशन पर बात करते हैं। अड़ेशन टू है। अड़ेशन टू है। अपनी आदतों के अनुसार अनिमल्स को हम फोर मेजर ग्रूप में बाटा गया है। जैसे कोई भी जानुवर है तो उसका रहने का खाने का अलग-अलग है। जैसे काउ है बफैलो है तो यह घ्रास खाते हैं वैसी लायन है। यह सब स्मॉल एनिमल्स को खाते हैं तो सबका अलग-अलग है। उसी को हम लोग फोर मेजर ग्रूप में बाटा गया है। फर्स्ट अफॉल टेर्स्ट्रियल एनिमल्स, शेकेंड एक्वेटिक एनिमल्स, थर्ड एमफिबियन्स एनिमल्स, फोर्थ आर्बोरियल एनिमल्स और एरियल एनिमल्स, आर्बोरियल एनिमल्स को ही एरियल एनिमल्स कहते हैं। थेंक यू